आपने किसी के यहाँ अतिथि बनकर अवश्य गए होंगे। आपकी अपेक्षाएँ क्या होती है? सम्मान, प्यार, आदर और सत्कार। क्या आप जानते हैं कि जिस Sthan Per आप गए हैं कि वो व्यक्ति आपको दिल से सम्मान करता है या दिखावा करता है? इस रहस्य को आप कैसे समझेंगे? अगर वो व्यक्ति आपको दिल से सत्कार करता है तो सही है, लेकिन दिखावे के लिए अगर सत्कार करता है तो उससे बचना चाहिए। आपने सर्प को देखा होगा, अगर आप उसके पास जाते हैं तो वो सर्प फुफकारता है, डराने की कोशिश करता है और दूर रहने का एहसास दिलाता है। कभी आपने उस सर्प को देखा होगा आपके सामने नृत्य करते हुए। उसी प्रकार धूर्त व्यक्ति सम्मान तो करता है, लेकिन दिखावे के साथ करता है। ऐसे व्यक्ति से हमेशा दूर रहना चाहिए। इस बात को समझने की आवश्यकता है, तभी आप अपने जीवन को सार्थक बना सकते हैं। क्योंकि जो सर्प कभी नृत्य करता है, कभी फुफकारता है, तो वो व्यक्ति जो धूर्त होता है उसका आचरण भी उसी प्रकार होता है। इसलिए हमेशा उस Sthan Per जाएँ जहाँ दिल से सम्मान हो, अन्यथा उस स्थान से बचना चाहिए, तभी आपकी गरिमा बच सकती है। धन्यवाद।